कैसे आप सब यह सब क्या बता है कि पिछली इस रंकला में हम ने आयू पीएसी के बारे में जर्चा की थी कुछ बच्चों के केमेंट्स थे और मेरे पास क्वेडिस थी कि इलेक्ट्रानिक बिन्यास के बारे में बताया जाएं आज एक बहुत बढ़े हंट्टिक ले करके इन अलुए इलेक्ट्रानिक बिन्यास हमारा जो है वो दो प्रकार का होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं इलक्ट्रानिक करेंफिर्गेशन भी कहते हैं में सियए है कि इसके लिए दो नियम बताए ग counselor नियाम पहला नियम होता है आप बाव का नियम दूसरा होता है आपका बहर बरी का नियम आप बाव का नियम और दूसरा है आपका बोहर बरी का नियम इस टॉपिक के बाद मैं ये निश्चित तोर पर कह सकता हूं कि इलेक्ट्रानिक विन्यास में किसी भी प्रकार की किसी कोई सांस्या नहीं होने वादी है इसलिए इसको पूरा देखें आप लोग ये जो आपका अबाव का नियम है ये S, P, D, F पर आधारित है और जो आपका बोहर बरी का नियम है ये K, L, M, N पर आधारित है मेंस यह है इलेक्ट्रान जब भरे जाएंगे आप बाउ नियम के अनुसार तो SP-DF के अनुसार भरे जाएंगे इसके पश्चार जो बोहर बरी का नियम है इसमें कच्छाओं के अनुसार भरे जाएंगे यानि इनको हम कहते हैं कच्छक, SPDF कच्छक है हमारा और KLMN हमारा जो है ये कच्छक है लाती है इलेक्ट्रानिक विन्यास का क्रम क्या होता है सबोस्थ दर जैसे मालीज जे हमने एक छोटा सा कंपाउंड लिया 3LI ये है लीथियम इसे हम क्या कहते हैं लीथियम कहते हैं और इसका जो बनाने का क्रम है लेक्ट्रानिक विन्यास 1S2, 2S2 मेंस ये है इसमें 3 है हमारा परमानों करमान तो ये हो जाएगा 2S1, 2A1, 1, 3, 3 लेक्ट्रान हो गए मेंस हमारा कहने मतलब क्या है ये तो आपवावनियम का पार्ण कर रहा है किसी भी तरह का कोई भी लेक्ट्रानिक विन्यास हो तो सुरुवात कहां से होती है आपकी 1S से होती है फिर इसके पाचात जैसे जैसे परमानों करमान बढ़ता जाएगा लेक्ट्रानों की संख्या भी कच्चकों में बढ़ती जाएगी एक्जामपल के लिए बड़ा साल लेते हैं जरा इलेवन एने सोडियम ग्यारा होता है इसका परमानों करमान इसका इलक्ट्रानिक विन्यास करने के लिए क्या करें लेडियम सोडियम आवर्थ सान्य में एक ही वर्ग में आने वाले इतत्त है इसलिए इनका जोक टा興ंच था एक जैसा ही था यह एक समझ पारहिं बेस्किली यह कहता है कि इसके पर सब्सक्कारण कर रहा है अब पर जड़ा थोड़ा सा 24 क्या लेले हम एमन लेले मैंग नीज कहते हैं इसको क्या गहते हम लोग मैंग नीज इलेक्ट्रानिक विन्यास का प्रोसेस क्या होता है 1s2 2s2 2p6 3s2 जड़ा गिनते हैं 6 to 8 10 12 3p6 कितना हो गया 18 परमाणो करमांग 24 है अब जो 3p6 है इसके परश्चात हमारा क्या आता है 3p6 के बाद हमारा थोरेस आएगा लेकिन यहां पर तुरह समझना है कि 6 to 8 हो गया 8 6 14 हो गया 16 और 18 मिन्स कितने इलेक्ट्रान पचे हमारे पास कुल मिला करके 6 इलेक्ट्रान तो आपके दिमाग में आ रहा हो गया आप 2 इलेक्ट्रान भर दिये जाए चलिए ठीक है अब 4 इलेक्ट्रान पचे शार इलेक्ट्रान भरे जाएंगे कहां 3D में लेकिन ये भी गलत है सही क्या है सही ये है कि इसको ऐसे बिगाड़ करके हम यहां क्या कर दे 1 कर दे और यहां 3D 5 कर दिया जाए means ये है D कुल 5 और 10 D में अधिकतं 5 या 10 इलेक्ट्रान भरे जाते हैं खीक एस में इसमें कितने अबर जाएं यहां पर दिखता हुआ है देखेज़ा एस बराबर 2 टी बराबर 6 डी बराबर 10 एव बराबर 14 ऐसमें अधिकतं फरी लेक्ट्रान के संख्या 2 दि में देखतं या इनको तो अधिकतम इलेक्टरान भरे जाएंगे टोटल 14 इलेक्टरान भरे जाएंगे मैं समझता हूं आज की इतना पर्याप्त है इसमें जो भी संसोधन करना हो या किसी विप्रकार किया आपको कोई प्रॉब्लम हो सुझने में तो तुरंत कमेंट करें मैं इसको जो है सुधार कर होंगा थैंक यू